हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग सब ठीक होंगे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ आपके शॉट में Curve Tool कैसे यूज़ करके कलर मैच कर सकते हैं अगर वहाँ पे कलर फ्लिकर है या कलर चेंजेस है। तो मैं मेरा आज का जो फुटेज है वो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो आप देख पा रहे होंगे कितने अलग-अलग तरह का कलर है इसमें और बहुत सारे कलर चेंजेस है यहाँ पे। तो हमें अगर इसमें कुछ भी करना है तो हम लोग वैसे क्या करेंगे, मैनुअली अगर करना है तो पर फ्रेम जाके हमें कलर मैच करना है। लेकिन दूसरा एक इजी तरीका है Curve Tool. Curve Tool में हम लोग बहुत ही कम मेहनत करके बहुत ही इजी तरीके से यहाँ का जो कलर चेंजेस हो रहा है हम उसको मैच कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक ट्रैकर लेंगे। तो ट्रैकर में क्योंकि इसका ऑलमोस्ट लीनियर मोशन है तो मैंने फर्स्ट फ्रेम में लिया है ट्रैकर और लास्ट फ्रेम जाएंगे और बस एक बेसिक मूवमेंट जो है उसका ले लेंगे, क्योंकि ऑलमोस्ट ये लीनियर मोशन ही है। आप यहाँ पे आकर देखेंगे तो तो ट्रैकर मिल चुका है हमें। अभी हमें क्या करना है, अभी एक कांस्टेंट लेंगे, उसके बाद कलर पिक टूल से यहाँ पे उसका कलर पिक करेंगे। उसके बाद एक कॉपी नोट लेके एक रोटो शेप ड्रॉ करेंगे। तो इसको पहले थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे रोटो को।
और उसके बाद एक प्री मल्ट से हमें इसको कट करना है। इतना पार्ट हमें as a clean plate use करना है अभी। तो ऑलरेडी अपने पास एक ट्रैकर है, तो ट्रैकर को लगा देते हैं। ट्रांसफॉर्म में जाके सेट की और मैच मूव, उसके बाद हम लोग देखते हैं इसको ऐड करके। तो यहाँ पे मैंने अभी क्या किया है, कांस्टेंट से एक Clean Plate बनाया रफली और इसके ऊपर डाला है। तो अभी देखते हैं, तो ये जो पैच है अपने साथ ये लास्ट फ्रेम तक कंटिन्यू हम लोग को एक ट्रैक मिल गया और प्लस एक Clean Plate मिल गया, लेकिन यहाँ पे कलर बिल्कुल मैच नहीं है। तो ये कलर मैच करना है तो मैनुअली काफ़ी टाइम लगेगा आपको, लेकिन Curve Tool से कैसे मैच करना है मैं ये, ये बताऊंगा आपका। तो हम लोग लेंगे एक Curve Tool. Curve Tool लेने से पहले सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, हमें एक ट्रैक चाहिए। अगर फुटेज मूव कर रहा है या ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है जहाँ से आपको सोर्स लेना है, तो पहले तो हम लोग ने ट्रैक निकाल लिया था इस एरिया का। उसके बाद हमें क्या करना है, एक कोई भी पार्टिकुलर पॉइंट को, पार्टिकुलर पोर्शन को हमें स्टेबलाइज करना है। तो हमें क्या करना है, फर्स्ट में हम लोग जाके इसको स्टेबलाइज करेंगे। उसके बाद Curve Tool जो है, Curve Tool को ऐड करेंगे ऐसे। उसके बाद Curve Tool का जो रीज़न है उसको यहाँ पे सेट करेंगे। उसके बाद क्या करना है, हम लोग का भी फ्रेम कौन सा है, 278। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे गो में क्लिक करना है, यहाँ पे फर्स्ट फ्रेम देना है 278 और ये लास्ट तक हमें ट्रैक करना है। तो उसके बाद ओके हिट करिए। तो इसका हमें इंटेंसिटी डेटा मिल चुका है। तो ये इंटेंसिटी डेटा जो है यही हम लोग यूज़ करने वाले हैं अभी। तो उसके बाद क्या करना है, एक ग्रेड नोड लेंगे। एक ग्रेड नोड लेने के बाद यहाँ पे पहले टू प्रेस प्रेस करेंगे। उसके बाद पहले तो ग्रेड का वैल्यू लेंगे, देखेंगे। उसके बाद Curve Tool का जो वैल्यूज़ है वो हमें क्या करना है, कंट्रोल दबा के पहला फर्स्ट माउस बटन से क्लिक करके होल्ड कीजिए और मल्टीप्लाई के ऊपर यहाँ पे जो एक कर्व जैसे बना है तो इसके ऊपर छोड़ देना है आपको। तो जैसे आप छोड़ दोगे तो दिखाई देंगे कि यहाँ पे कलर चेंजेस हो गया। तो उसके बाद क्या करना है, इसमें इक्वल जो सिंबल है तो उसको क्लिक करना है, तो एक नया विंडो आ जाएगा। तो इसको हमें क्या करना है, इसका जो ये जो एक टेक्स्ट आया है इसको हमें पहले कॉपी करना है। उसके बाद स्लैश कॉपी करने के बाद उसको कंट्रोल we से पेस्ट करना है और ब्रैकेट के अंदर उस फ्रेम नंबर को हमें डालना है two seven eight, two sorry two seven eight. यहाँ पे जैसे ही डालेंगे यहाँ पे रिजल्ट दिखाएगा वन, मतलब जो फर्स्ट फ्रेम का वैल्यूज़ है उसको वन कर देंगे अभी, मतलब अभी मल्टीप्लाई में उसका वैल्यू हो गया वन, मतलब फर्स्ट फ्रेम में अभी कुछ भी कलर चेंज नहीं होगा, लेकिन आगे जितने भी फ्रेम्स रहेंगे उसमें कलर चेंजेस हो जाएगा। उसके बाद सेकंड आपको ध्यान देने वाला चीज़ क्या है, इसमें जो फोर है चैनल है तो हमें उसको क्लिक करना है। अगर ये क्लिक नहीं करेंगे तो आगे जाके भी वो मैच नहीं करेगा। तो हमें क्या करना है, इसमें फोर में जाके क्लिक करना है, तभी ये कलर जाके आगे मैच होगा। तो अभी देखते हैं क्या रिजल्ट मिला है हमें। तो देख पा रहे होंगे अब कि हर फ्रेम में ऑटोमेटिकली Curve Tool ने जो कलर का डेटा है वो पिक कर लिया है और फ्रेम बाय फ्रेम उसको कलर को मैच कर दिया। तो देखा आपने कितना इजी तरीके से ये कलर मैच कर दिया। तो आज के लिए इतना ही था। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.